मैंने किडिनेपिंग राजिश कुमार यादव कि आपको एक बात समझ भी नहीं आते हैं आप चाहते क्या है जब नितीश कुमार जी को यह पता है नहीं कि फिप्टी परतिसत से जैदे मंत्री मंदल में अपराधी फोटी से बान छपपन ठेकेदार कॉंट्रेक्ट ऐसे लोग मंत्री मंदल में आप ले जाएंगे कि अपने तिसी सी lit पतर्कार से कर रही हैं कि अब अच्छा कैंज में समाज का प्रति भी महीं बनाई है का माफ्याओं को सराब का चार सारे चार हजार करोर का सराब का विजट था विहार सरकार का और अब वजट हो गिया सारे आठ हजार करोर से उपर का पैरलल एकोनोमी चल लए है आप पैरलल एकोनोमी का मतलब है तेरह हजार करोर के राजस्व का घाटा बिहार का लगभग अपराधी छिछोरा माफिया आपको आश्चर्ज होगा अब सराप बेज करके समाज को दूसित करता है जिसको साइकिल नहीं था उसको एसकोर्पियो और फर चुड़ा रहे क्या इससे एदी की जाच नहीं होनी चाहिए कि 15 साल 10 साल 4 साल पहले जिसके पास कुछ नहीं था दुमाला घर बना के दस्थो 32 एसी लगा लिया मैं तो कह रहा हूं कि जमीन के दलालों का बालू के माफिया हूं का और जिसका जिसका सरकार का इंवलमिशन पदा दिखारी का इंवलमिशन नेताओं का इंवलमिशन इन jiğin की इदी की पूरी जांच हो बीस तीस साल में किस-किस ने कितना संपत्ति बढ़ाया है उसकी जांच के मान हम कई बार कर चुके हैं लेकिन आप फ्रीडम दिये वाई लोग को आदत हो गई है कि सबसे सस्ता सराब जमीन बालू और किसी की जिन्दगी को खतम कर दें लगातार प्रुपेशा शथयाकान का क्या हूँ कि मैं कई बार कहा हूं कि यदि रीतुराज ने मारा तो मोटीव क्या है कि आप इन्टेंशन बताते हैं आए प्रेकंडव कि में पीछे कि पीछे मैं बार-बार कहता हूँ या तो सीडी है या तो लड़की है या तो ठेका है और दीजी ने भी कहा था कि रुपेश की हत्या सूटर ने किया अरी तुराज कहते हो कि पहली दिन गोली चला है तो सूटर तो हुआ नहीं दूसी बाद आप बार-बार कहें या तो ठेका से मरा है या नहीं तो रूपेस की हत्या आप एरपोर्ट के धंदे से वहां जो चलता है आपको कार पार्किंग ये सब उससे मरा तो पूरी सरकार बचाने में लगी है जिसने मरवा है अपरादियों को तो सरकार प्रयोजित संदर्चन है अब जो गटना इतनी बड़ी घटना घटी लगातार बल्या में और बेउस्रह में लगातार हम आते रहे हैं घटना पर घटना अभी मैं अलोली जा रहा हूं संजीत यादव की अत्या कर दी गई और उसके बाद वहां के मुख्या उसको उल्टे धंकी देते हैं कि कई ऐसी घटना इस इलाके में घटी है जो आप सोच नहीं सकते हैं तो बल्या में जो घटना घटी है राजेस यादव की और उसको लेकर के जो पूरा का पूरा समाज आंदोलित है चाहे हमारे छात्रनेता सुमित जी या बलबंद जी जो जो संगर्स के जो प्रती बने हुए हैं उनको ग्रफतार के लिया तो इससे आवाज थोरी रुखती है जन की आवाज जब वढ़ती है तो आज पूरी दुनिया में किसान की आवाज वर्ल में एपराउड से लेकर के एक एक जगा आलोचना यह इतनी डड़ी सहमी सरकार है जिसको हिरो हिरो इनका नचनिया कंगना रंगना चक्खना यह रंगना नाम नहीं है इसका नाम चक्खना है अब इस सबका साहरा लेना पर रहा है इतनी डड़ी भी सरकार तो अपरादियों के संदक्षन में जब कोई सरकार चलने लगे तो समझेगा लोगतंत्र का समावति तो आज अपरादी माफिया बलतकारियों के हाथ मैं आज मैं बिहार सधी भी जा रहा हूं जहां दो दो बच्ची का किट्नेप करके मार दिया गया है बल्या की घटना पर हमने डियाई जी सहीब से बात्चित की स्पी बात्चित हम कर रहे हैं छोरेंग सब्सक्राइब करना कोट का काम नहीं है हम किसी में सजावार होंगे तब नहीं नहीं दोगे कि कि आप मुखेर कानोन है जैसे आपने चिठी निकाल दिया पप्पु यादव के चलते हैं तो सोचल साइड वाला साइवर हप उसके लिए है साइवर कानोनी कारवाई करेगा या सर्वुच नियाले का जो गैड्लैंस से सोचल मिडिया को लेकर वही चलेगा इनकी लव लेटर कि दीजी कानून नहीं नहीं है कि सुब बाजय तबाजय चल्नियों बाजय है तो चुहा खाके बिल्ली चले हज करने सीशे के घर मेरा के पत्तर पेड़ता है इनके दादा का और होकाद है आंदोलनकारी को यह नोगरी ने देगा तो इसकी लड़ाई हम लग लड़ रहे है छोड़ेंगे तोरी तो इसलिए उसकी चिंदा नहीं है अभी बल्या की घटना का मिर्टा से ली जानी चाहिए और मुझे लगता है कि बल्या की घटना पे जनान दोलनका अभार होगा यह डीएसपी यह ठाना प्रवारी कितना भी सुमित जैसे संगस के साथ ही को गिरफतार करें अवाज दबाने की कोशिस करें वह नहीं बल्या की अवाज नहीं रोकती है बल्या एक रांतिकारी जगा है और बल्या लरना जानता है